अगर आपको mithai बनाना कठिन लगता है, चाशनी बनाने में झंझट होती है और मावा आपको अच्छा नहीं लगता बाज़ार का, तो ये mithai आप ही के लिए है। इसके अंदर ना मावा यूज़ किया है, ना चाशनी बनाई है। तो चलिए इजी सी, बहुत ही सिंपल सी और बहुत ही टेस्टी सी mithai बनाते हैं। तो इसके लिए यहाँ पे कढ़ाई के अंदर मैं डाल रही हूँ ये एक कप के करीब besan है। आप चाहें तो कटोरी से भी नाप ले सकते हैं या फिर मेजरिंग कप से भी नाप ले सकते हैं। तो इसको हमें हल्का सा ड्राई रोस्ट करना होगा। मैंने कोई तेल घी कुछ भी नहीं डाला है इसके अंदर। तो ये बहुत ही इजी रेसिपी है, वीडियो एंड तक ज़रूर देखिएगा। अब इसके बाद इसको थोड़ा सा भूनने के बाद मैं इसके अंदर डाल रही हूँ सूजी। तो इसके अंदर मैंने डाली है आधा कप के करीब सूजी। ये बारीक वाली सूजी है। अब इसको भी मिक्स कर लेंगे और धीमी आंच पे इसको भी हम सेक लेंगे। इसको दोनों को हमें तब तक सेकना है जब तक इसमें से बहुत ही अच्छी सी खुशबू नहीं आ जाती। तो अच्छी सी खुशबू आने लगी है। अब इसके अंदर हम डाल देंगे घी। तो घी मैं एक बार में नहीं डालूँगी, थोड़ा-थोड़ा करके डालूँगी ताकि इसके अंदर ज़्यादा घी ना डल जाए। तो काफ़ी बार क्या होता है, हम एक साथ घी डाल देते हैं, उससे क्या होता है घी बहुत ज़्यादा डल जाता है इसके अंदर, mithai के अंदर, और फिर mithai खाने में अच्छी नहीं लगती है। तो मैं एक एक चम्मच करके इसके अंदर घी डालती जा रही हूँ और इसको मिक्स करती जा रही हूँ। मुझे पता चल जाएगा इससे देखने में कि इसके अंदर कितना घी डलेगा। तो आपको बिल्कुल भी परेशान होने की ज़रूरत नहीं है। एक एक चम्मच करके मैंने इसके अंदर वन फोर्थ कप के करीब घी डाला है और ये देखिए ये घी धीरे धीरे मिक्स होता जा रहा है इसके अंदर और अभी मुझे ये सही लग रहा है। तो मैंने इसके अंदर इन टोटल वन फोर्थ कप के करीब घी डाला है और ये धीरे धीरे देखिएगा आप लिक्विड हो जाएगा। तो ये देखिए जैसे जैसे हम इसको सेकते जाएंगे ये थोड़ा सा है ना जो लिक्विड कंसिस्टेंसी का होता जाएगा। ये देखिए, तो एक बार में बहुत सारा घी नहीं डालिएगा, नहीं तो बाद में आपका जो कंसिस्टेंसी है वो बहुत ज़्यादा पतला हो जाता है, बिल्कुल पानी जैसा हो जाता है बाद में। इसलिए एक साथ हमें घी नहीं डालना है। और घी डालने के बाद इसको हल्का सा बादामी कलर आने तक हमें सेकना है। आप देख सकते हो वन फोर्थ कप में ही कितना ज़्यादा ये जो है बाद में लिक्विड हो गया है। तो अगर आप ज़्यादा घी एक्स्ट्रा शुरू में डाल दोगे तो बाद में दिक्कत हो जाएगी। और इसको देखिए हमें तब तक सेकना है जब तक इसमें इस तरीके से झाग नहीं आ जाता। मतलब ये जो है कलर भी बादामी हो गया है और ये देखिए फूला फूला सा हो गया है, तब तक हमें इसे सेकना है। और इसके बाद बिना चाशनी बनाए डायरेक्ट शुगर पाउडर मैं इसके अंदर डाल रही हूँ। तो ये जो है बहुत ही इजी mithai है, बहुत ही डिलीशियस mithai है और इतनी आसान है कि बच्चे भी इसे बना के तैयार कर सकते हैं। बस जब तक आपका जो besan है खुशबूदार ना हो जाए, अच्छा सा बादामी रंग का ना हो जाए और उसमें झाग ना निकले, तब तक आपको सेकना है। और उसके बाद इसके अंदर पाउडर शुगर डाल देनी है। अब पाउडर शुगर मैंने एक कप के करीब डाली है। आप चाहो तो थोड़ी सी एक्स्ट्रा भी डाल सकते हो अगर आपको मीठा ज़्यादा पसंद है। और इसके बाद मैंने ये देखिए एक चम्मच के करीब मैंने इसमें इलायची पाउडर डाल दिया है।
और इलायची पाउडर डालने के बाद इसको और मिक्स करेंगे और आप देखेंगे क्योंकि चीनी पानी छोड़ देती है तो ये अभी फिर से लिक्विड हो जाएगा, एक साथ बन सा जाएगा। तो इसमें आपको ना पानी डालना है, ना इसके अंदर चाशनी डालनी है, कोई झंझट है ही नहीं। अगर आपका यह फिर भी नहीं बन रहा है तो आप इसमें दो छोटे चम्मच दूध डाल सकते हो। ये देखिए ये काफ़ी लिक्विड हो गया था तो मैंने तो इसको जो है इस तरीके से टिन में निकाल लिया है। मैं आज इस तरीके से जो है केक टिन के अंदर इसको सेट कर रही हूँ। आप चाहो तो किसी स्टील की प्लेट में या थाली में भी इसको सेट कर सकते हो। मैंने नीचे थोड़ा सा बटर पेपर भी लगा दिया है ऑयल के साथ, तो ये चिपकेगा बिल्कुल भी नहीं। इसको अच्छे से सेट कर लिया है और ये पंद्रह से बीस मिनट में ही देखिए सेट भी हो जाता है। उसके बाद आप इसको निकालिए और इस तरीके से देखिए कितने अच्छे से इसके पीसेस कट रहे हैं। तो बिल्कुल भी दिक्कत नहीं होती, बहुत ही टेस्टी और डिलीशियस बेसन की बर्फ़ी ये बनके तैयार होती है, बिना चाशनी के, बिना एक्स्ट्रा घी के। काफ़ी सारे लोग मिठाई आजकल इसलिए नहीं खाते क्योंकि घी तेल बहुत ज़्यादा होता है उसमें। इसमें आप देख सकते हो ये काफ़ी ड्राई ड्राई सी लग रही है, तो घी भी बहुत ज़्यादा नहीं है। आप चाहो वैसे अगर तो एक्स्ट्रा घी डाल सकते हो, लेकिन ज़रूरत नहीं है। इसमें वो बहुत टेस्टी लगेगी ये मिठाई। थोड़ा सा मैंने यहाँ पे जो है पिस्ता डाला है पीस के और थोड़ा सा इसमें केसर लगा दिया है। तो ये आपकी बहुत ही टेस्टी बेसन बर्फ़ी तैयार है। किसी भी फेस्टिवल पे आप बना के इसको एंजॉय कर सकते हो। तो ज़रूर ट्राई कीजिएगा। वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लाइक और अपने फ्रेंड्स के साथ शेयर करना बिल्कुल भी मत भूलिएगा, ज़रूर शेयर कर दीजिए। और मुझे कमेंट करके ज़रूर बताइएगा कि आपको ये रेसिपी कैसी लगी। साथ ही और भी रेसिपियाँ देखनी हैं तो उसके लिए भी कमेंट करके बताइएगा, मैं ज़रूर से ज़रूर बनाऊंगी आपके लिए ढेर सारी रेसिपीज़। और फ्रेंड्स ये कुछ दूसरे वीडियोज़ हैं हमारे चैनल के जो आप क्लिक करके देख सकते हैं। Thank you.